दोस्तों, अगर आपका voter ID card बन गया है, अब आप नए डिज़ाइन वाला voter ID card download करना चाहते हो तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप नए डिज़ाइन वाला PVC hitech voter ID card download कर सकते हो घर बैठे बैठे अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप कंप्यूटर से। तो आज की इस वीडियो में उसका कंप्लीट प्रोसेस बताने और समझाने वाला हूं, तो इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel financial tips and techniques पर। मैं हूँ आपका होस्ट एंड दोस्त सनी। तो कैसे डाउनलोड करना है नया PVC hitech voter ID card, उसके लिए मैं आपको लेकर चलता हूँ अपने मोबाइल फोन की स्क्रीन पर। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाकर वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। इसका लिंक मैंने आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से जाके भी इसका एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो।
तो वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद आपको इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको यहाँ पर शो होगा। यहाँ पर देख सकते हैं मोबाइल नंबर और पासवर्ड का ऑप्शन आ रहा है। अगर आपका इसमें पहले से अकाउंट बना हुआ है तो आप अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपका अकाउंट इसमें पहले से नहीं बना हुआ तो यहाँ पर देख पा रहे हैं न्यू यूज़र का ऑप्शन आ रहा है, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। न्यू यूज़र पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपना फ़ोन नंबर डालना है। फ़ोन नंबर डालने के बाद आप क्लिक करेंगे सेंड ओटीपी पे। सेंड ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर आपका नेम और लास्ट नेम डालना है। उसके बाद आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है और फिर क्लिक कर देना सेंड ओटीपी पे, तो आपका अकाउंट यहाँ पर बन जाएगा और आप फिर से आ जाएंगे इस वाले पेज पे। तो इस वाले पेज पर फिर से आने के बाद आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर और आपका जो आपने भी पासवर्ड बनाया है उस पासवर्ड को आपको यहाँ पर डालना है और क्लिक करेंगे सेंड ओटीपी पे। सेंड ओटीपी पे क्लिक करने के बाद जो नंबर आपने डाला था उस नंबर पर ओटीपी आएगा, तो वो ओटीपी को आप यहाँ पर फिल करेंगे और क्लिक करेंगे लॉगिन नाउ पे। लॉगिन नाउ पे क्लिक करने के बाद आप आ जाएंगे वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन के मेन पेज पर। यहाँ से आप voter ID card से जुड़े सारे काम कर सकते हैं। अगर आपको अपने voter ID card में नेम चेंज कराना है, एड्रेस चेंज कराना है, रिलेशन चेंज कराना है, या फिर आपको इसमें अपना फ़ोन नंबर, जितने भी voter ID card से जुड़े काम होते हैं वो सारे काम आप इसी एप्लीकेशन के थ्रू कर सकते हैं घर बैठे बैठे, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी कि कोई भी पैसा नहीं लगता आपका। तो अब हमें यहाँ पर अपना voter ID card download करना है। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं लिखा रहा है डाउनलोड ई एपिक, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख पा रहे हैं ये पूछ रहा है do you have voter ID reference number. यहाँ पर तीन ऑप्शन है, yes I have epic number. अगर आपके पास voter ID card number है तो आप पहले वाले पे क्लिक करेंगे। नीचे आप देख पा रहे हैं दूसरा ऑप्शन आ रहा है yes I have form reference number. जब कभी भी आप नया voter ID card बनवाते हैं या voter ID card में कोई भी करेक्शन करवाते हैं, फ़ोटो चेंज करवाना, डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस, तो वहाँ पर आपको एक रेफरेंस आईडी मिलती है। तो अगर आपके पास voter ID card आपने नया नया बनवाया है और आपके पास इसका voter ID card number नहीं है तो जो रेफरेंस आईडी मिलती है आप वो यहाँ पर डाल सकते हैं और फिर अपने voter ID card को डाउनलोड कर सकते हैं। तीसरा ऑप्शन देख पा रहे हैं सर्च बाय डिटेल। अगर आपको अपना voter ID card number याद नहीं है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे थर्ड ऑप्शन पर सर्च बाय डिटेल, तो वहाँ पर आपको अपने डिटेल्स डालनी है, फिर आपको ये voter ID card number ढूंढ के दे देगा आपको। तो हमारे पास तो हमारा voter ID card number है, तो हम क्लिक करेंगे पहले वाले ऑप्शन पे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख पा रहे हैं please enter your epic number, तो यहाँ पर आपको अपना voter ID card number डाल देना है। नीचे आप देख पा रहे हैं सिलेक्ट स्टेट, सिलेक्ट स्टेट पर क्लिक करके आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं वो स्टेट आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है।
जैसे कि मैं यहाँ पर डालता हूँ दिल्ली। दिल्ली डालने के बाद यहाँ पर मैं डालूंगा अपना voter ID card number और क्लिक कर दूंगा फेच डिटेल्स पे। फेच डिटेल्स पे क्लिक करने के बाद देख पा रहे हैं यहाँ पर मेरा नाम आ गया, यहाँ पर मेरे फादर का नेम आ गया, यहाँ पर mobile number आ गया, जीमेल आईडी आ गई और N C O T of Delhi आ गया। तो अब क्लिक करूँगा प्रोसीड पे। प्रोसीड पे आप जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर देख पा रहे हैं ये ओ टी पी मांगता है, यानी कि आपका voter ID card में जो भी mobile number आपने लिंक कराया है उस mobile number पर एक ओ टी पी आएगा। तो उस ओ टी पी को आपको यहाँ पर डाल के verify and download e EPIC पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही हम वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख पा रहे हैं ये आ गया मेरा voter ID card download. यहाँ पर देख पा रहे हैं मेरी फ़ोटो है और ये लेटेस्ट प्रिंट में है, यानी कि जो सबसे नया वाला डिज़ाइन है ये उसमें है। आप इसको डाउनलोड करके जहाँ मर्जी वहाँ यूज़ कर सकते हैं एज ए डॉक्यूमेंट। तो देख पा रहे हैं नीचे लेफ्ट में शेयर का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। शेयर पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ से देख पा रहे हैं पहला ऑप्शन है डाउनलोड कर सकते हैं, दूसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन है इसमें देख पा रहे हैं व्हाट्सअप का, आप इसको व्हाट्सअप पे शेयर भी कर सकते हैं। और इस voter ID card को डाउनलोड करके आप जहाँ मर्जी वहाँ यूज़ कर सकते हैं एज ए डॉक्यूमेंट। इससे आप वोट भी दे सकते हैं। ये आपका एकदम पूरा रियल voter ID card है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर आपका voter ID card बना है और आपको नए वाले डिज़ाइन में voter ID card download करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। और अगर आपने voter ID card के लिए अप्लाई किया है और आप उसको डाउनलोड करना चाहते हैं नए वाले डिज़ाइन में तो वो आप कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए आपके voter ID card का स्टेटस, यानी कि जो आपने नया voter ID card apply किया है वो बन चुका है या नहीं बन चुका है, तो उसका स्टेटस कैसे चेक करें पहले। तो उसके लिए आप आ जाएंगे फिर से होम पेज पर। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे वोटर रजिस्ट्रेशन पे, पहला वाला ऑप्शन। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ आप आ जाएंगे इस वाले पेज पे। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं पहले नंबर पे ऑप्शन आ रहा है track status of your form, तो इस पर क्लिक करेंगे। जब कभी भी आप नया voter ID card बनवाते हैं तो आपको यहाँ पर हमेशा रेफरेंस आईडी मिल पाती है, जिससे कि आप राइट साइड स्क्रीन में देख पा रहे हैं। ये मैंने अभी दोस्त का अपना नया voter ID card apply किया था तो यहाँ पर रेफरेंस आईडी जनरेट हुई थी, तो वो रेफरेंस आईडी मैं यहाँ पर डालूंगा और स्टेट में सिलेक्ट करूँगा दिल्ली। रेफरेंस आईडी और दिल्ली को डालने के बाद अब हम क्लिक करेंगे ट्रैक स्टेटस पे। ट्रैक स्टेटस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख पा रहे हैं कि मेरे दोस्त का जो अभी voter ID card है वो सबमिट हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर बी एल ओ अपॉइंटेड भी हो चुका है और फील्ड वेरीफाइड भी हो गया। अब यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन है एक्सेप्ट और रिजेक्ट। अगर आपका नया voter ID card accept हो जाता है तो आप voter ID card number को फिर से आप वहाँ पे डाउनलोड ई एपिक में जाके सेकंड वाला ऑप्शन चूज़ करके yes I have form reference number वहाँ पे डाल के आप अपने voter ID card को डाउनलोड कर सकते हैं और उसको आप एज ए डॉक्यूमेंट कहीं भी यूज़ कर सकते हैं।
I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कैसे डाउनलोड करना है नया डिज़ाइन वाला voter ID card. जैसा मैंने आपको बताया वीडियो में, उसी वे में आपको डाउनलोड करना है। तो अगर आपको आज की वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन को ताकि इस चैनल पर आने वाले वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। मिलते हैं आपसे कोई नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।